स्वागत सानु सबनु इदा सामना करना पेंदा है कुछ लोग तो फाना दा डट के सामना कर देने ते कुछ लोग छोटियां छोटियां गला दो कबरा जान देने डर जान देने स्याने भी कहके गएने कि चिंता जड़ी हुंदी है वो चिता समान हुंदी है पर जे अपने आपते विश्वास होवे, किती परमात्मा दी अरदास होवे, हाँ पक्खी नजरिया होवे, चंगी सोच साडे नाल होवे, तांसी हर मुश्किल दा, हर डर दा, हर परिशानी दा और हर माडे हालात दा डट के सामना कर सकदे एक पहला समा होंदा सी, जदो सयुक्त परिवार होंदे सी, उसमेले करदे वड़े बजुर्ग सानु सला दिन दे सी, सडम मार्ग दर्शन करदे सी, परहुन एकल परिवार ने, पिंडा तो निकल के लोग अपने कमा कारा करके शेरा दे विच बस गये ने, परिवार छोटे हो चुके हैं तो ये सही सला सानु ना मिले, तो जिंदुगी दे जेडी गड़िया ओ पटरी तो उतर जांदी ए कहिए। इसले लोड है, सही मार्ग दशन दी, सही सला दी, तो जिंदी जड़ी है ओ खुबसृरत बंजांदी है। बिल्कुल सभी सला साड़े सारें ते काम ज़रूर आनदी है और मेगा जी जे तुसी दर्दां दी गल छेडी है जे ताउस दर्दा इलाज करनवास ते माहिर महमान साड़े स्टूडियो दे विच साड़े को विराजमान ने मेरी मुराद है जी डॉक्टर वनीता गोस्वामी जी तो क्लिनिकल साइकोलोजिस्ट एंड मेंटल हेल्थ जेड़े इनाल जड़े हुए ने और जेड़े बच्चेयानों हर वर्गनों ए दस देने की डिप्रेशन तों स्ट्रेस तों के में बचना है तो आड़ा बहुत-बहुत स्वागत वेल्कम जी आयान जी प्रोग्रेम क्योंकि आज आसी गल करांगे स्ट्रेस ते गल करांगे डिप्रेशन ते आम इतारना है कि स्ट्रेस ते डिप्रेशन एक कोई चीज है असी ये दे विच फर्क नहीं कर पान दे असी कहने है असी स्ट्रेस ते विच है नाली असी कहने है असी डिप्रेस है असी डिप्रेशन कि अतारना ठीक है नहीं स्ट्रेस ते डिप्रेशन दोनों अलग लग चीज़ हैं स्ट्रेस ना मतलब है तना टेंशन तना थे किसी वी छोटी जी गालदा भी हो सकता है जो आप ते गए और थे बॉस तो डांट पाई गई तना हो गया और कारदे वीच कोई परेशानी होई त नंदे आप मैखर झार परेशानstrा कोईल दोनों अलग लग चीजां मैं उत्मान्य मिश्पी जी कोई जाना घक जान अ मैं तो लोक्तर के स्ट्रेस होller अिप्रेशने थोड़ा जरॉछ भी समे ना चाहँए विए पहता हम उप्रेशन हैंगेенд की एक आप में गोट सबत Hamilton सब तो पहला लक्षन है कि तना हो जाना दिमाग ते किसी ना किसी चीज दा बोज पह जाना नींद बहुत काटाना सुस्ती जी रहना या फिर गुसा आना या फिर चुप करके बैठे रहना जेडिया एक्टिविटी जेड़े कामकाज करन दे विच सानू बहुत खुशी मिल खुशी है खतम हो जाना या फिर पुख बहुत जादा लगना किया नू डिप्रेशन दे विच बहुत जादा पुख भी लग दी है रोने नू मान करना और कई वरी सिम्टम्स या लक्षन इनने जादा बाद जान दे कि जड़ा पेशेंट है उन्हों दा जी कर दा है कि मैं अधिने जिन्दिगी खतम कर दा तो जो ऐसना दे सिम्टम्स हो जान या इस तान दे लक्षन हो जान और इस चीज दो तीन हफते तो जादा हो जाए और शिम्टम्स या वद्धे जान या मतलब वहना दे विच कोई कर्टा ना आवे तो समझो पेशेंट जड़ा है डिप्र या आवे एकाम कर दो जाता कर दोसा है जाता है समझनलक्राण पेशन हो जो जाता हुआ जाता करना दावक करने पारो मतलब करो जोड़ा नेन उडिप्रेशन NEW टाइच हो जो जो ड़क्रारी दे चांग परनी मतलब है कि कॉछ जड़ा चाइख के गोई हो इक कुल चछी तो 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 निकल के और अग्य तुरू करता है पर जो दो लगे कि यह सारे जड़े लक्षन है इना उनु तिन हफते हो गया है यह तिन हफते तो जादा हो गया है और मरीज थी हालत जेडियों सुदर नहीं रही है उस ताइम ते समझना चाहिए कि अलार्मिंग साइन समझे न जे डॉक्र साब एता सिंटम्स दी गाल सी अपा मुख कारना दी जे गाल करिये केड़े केड़े मुख कारण है डिप्रेशन दी देखो में ता दो कारण है एक अपा बोल दे एक्स्टरनल जिनननों सी बारी कारण गय सकते है जिवें की नौकरी चले जाना या नौकरी दे मुखीवा है जाना या फिर किसे तंती जडिये कारण है अधे की शुरू ह जाना की तेरों देली जटेगे लड़के-लड़कियां उनननों सी बमार गोलत से समय ध्री लगशान है जान दे शिरी दे अंदर बहुत सारे हॉर्मोन से बदलाव आ रहे हुंदे उस दोरान उना दे अंदर मंद विच कई तरह नी परिशानियां चल रहे हुंदे हैं या फिर जडीयां 15-25 साल दी उमर दियां और या उरता हैं उनना विच भी बहुत सारे हॉर्मोनल से जिज आन है उस दोरान वी ओरता नो जड़ाय है सिम्टम्स दिप्रेशन दे देखनों मिल दे हैं और तीसरी गाल है जो दो कोई बहुत वड़ी सर्जरी होई होई या कोई वड़ी बीमारी दा इलाज हो या इवन असी अभी देख दे हैं कि टाइफाइट दा इलाज हो या टाइफा वह किस त्रह सानो सबजना चाहिए कि होन कसांडhe कारधे किसी मेंबर नो जिड़ा डिप्रेश रह रहे है उदास रह रहे हैं जिड़ी डॉक्तर को लेके जाना चाहिए जी देखो जड़ी चोटे- ठीश्ब्स है तना हो जाना निन काटाना फूखना लगना एफ कारधे मे Уपनाव बयाता तनाव नाल पीछड़ना वोग जड़ना तनाव जड़ना जड़ना जाया ओठीक हो जानादें बादेंक पारापन हो रहा है और यापने खर छोलके मरीश दजदा हैगा एपने फैमिली मेंबर्स जलगा जड़ना है ते कोशिश करो कारदेबाकी मेंबल्स नो चाहिए कि ओदेनाल बैठन, गाल करन, बच्चे जड़े हैं तनावच मेसूस हो रहे हैं कि बच्चे जड़े हैं बहुत अलग जब भीएवियर का रहे हैं, अलग जब अदा सबाव हो चुका है, अपने कमरे ची रहन दे हैं, ना कि आई छो बहुता मान लग रहा है, और रोना भी उना नो आ रहा है, तप फिर उना नो पेरेंट्स नो साइदाए कि समझन कि बच्चे नो जड़े हैं कुछ प्राब्लम चाल रहा है, फिर बच्चे देनाल टाइम स्पैन करन, और उस तरह जब बच्चे देनाल दो चार दिन सब्सक्राइब करने तो उननों पता चाल दाएगा कि बच्चे जड़ी केडी प्रॉब्लम है और सुल्यूशन भी निकल आंदा है बड़े अलगाल करके बच्छे आंदा है जदो एना सारी अंगला तो बावजूद भी लगे कि जड़ा मरीज है ओ किते ना किते हले भी डिप सब्सक्राइब करें जड़ा है अपना मैडिसन या ट्रीटमेंट दना है जी डॉक्टर सब औरत नों परमात्मा ने बहुत सहनशील बनाया है पर ए आम तौर ते देख्या जानदा है कि औरता जड़ियां ने ओडिप्रेशन दा बहुत जल्दी शिकार हों दिया और उनना लिकुल सही क्या औरती शेंट आ झार ला चेंड बहुत ही और मों बने घ्च ऑन ला चैंजे जी बहुत सहनप घ्याइब तो दो किते ना किते हर वेले अपनी बौडी डिस्टर्ब हों दे ना प्रशान ही रह धिया मैं। और फिर दूसरी उना दे नाल गाल करन वास थे कार विच कुई बहुत जादा लोग हुन दे नहीं है जिदे कार कि उना दे टरा गुबार है उंदर दा अंदर ही रह जान दे और किसे नाल शेयर नहीं कार सकती है अचल बैठिया रोन दे या उनाल वादा प्रक्षन जड़ा है वोट कमली देखन नू मिल दा है और खासकर कि मैं अवी देख्या है अपनी प्रक्टिस देवेच की जड़ी हुस्पन्स है जो गाल कर दे और वो उदी सुन दे और नू कैन दे ही रन्दे तू आमे जादा सोच जाननी है तिरे द्मा खराब हो गया तिरनों लोड़की सोच दिने कोई कमी है ऐसे नहीं कहना होंदा सिर्फ सुनना होंदा है और अंदर जो केमिकल चेंज़े और अपना होदा वासी नहीं है गा तो दे करके और डिप्रेस्ट हो रही है जड़ी है जड़ा एही कारण है ज परिशानी दा शिकार हो जान दिया है या डिलिवडित बात दी गल करी है ने डिलिवरी तो एकदम बाद वी जदो जिम्मेवारी बंट्टे दी पेहन दी है ते अकेला पन महसूस हो उस वेले हु़्ट या मांसिक, परिशानी जड़ी है ओ सामने आंदी है ते एस वेले किस तरह उना नो संभालना चाहिए है बहुत सारे देखो पेशन साड़े को लानने है प्रेग्नेंसी देविच और तान देविच बहुत सारे चेंजिस आंदे है कि उस दुरान उना देविच एवी पामना हुंदी कि मैं बच्चे कुछ दिमाग ची परेशानी आ रही है ते सानू कई वरी जडी प्रेग्नेंसी देविच देविच नो सिम्टम्स देखनों मिल देए उस तो बाद जदो डिलिवरी हुंदी है ओदो भी बहुत सारे हॉर्मोनल चेंजिस आंदे है जिन्नों असी जदो इस दो रान देप्रे परेशानी दुख तकलीफ बच्चे दा खुशी उन्नों इन्नी जादा नी मिल पारी हुंदी जिन्नों अपनी अंधरूनी केमिकल्स चेंज करके उन्नी परेशान हो जान दी है और दे विच फिर औरता नो जडी है बहुत जादा फैमिली सपोर्ट दी अफेक्शन प्यार परिवार दे मेंबर जुड़े रहें और नो कैन कि तू कबरा आना सी तेरे नाल खड़े आ और इना सब बावजूद भी अगर लगे कि और जडी है बहुत उदास रही है रो रही है खाना पिना नहीं खा रही है बच्चे वाल त्यान ही नी दे बच्चे दे प्रती कोई ब चैनल बड़े प्रफेशनल धरूडा यानि जच्चा ते बच्चा दोन्हों ही इस मांसिक तनाव दा शिकार रहार हुंदे ने जाशे ने बच्चे अजकल डिप्रेशन दा बहुत ज्यादा शिकार हो रहा ने की कारण देख देख देखो पहला टाइम सी जो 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 तो जिन्दीगी ना नजरिया कुछ और हुंदा सी, हुन हो गए एकल परिवार, माता पिता इक या दो बच्चे, माता पिता को भी बहुत काथ टाइम हुंदा वह जी थोड़ा बहुत टाइम हुंदा था अज कल मुबाइला दे लगे रहने सारे, तो दे करके जड़े कर दे हैं, खास करके जड़े तेरां तो लाएके वी साल दी उमर दे बच्चे हैंगे ना उस टाइम उना नो अपने माबाब दे सहारे दी सपोर्ट दी बहुत ज़रूरत हुंदी है, क्यूंकि एक्जाइम दा स्ट्रेस, फ्यूचर दा स्ट्रेस, पढ़ाई दा स्ट्रेस, क्यूंकि तुसी किसे नू जान दे ही नहीं हो, फिर ओ थो जो सिख दे जान दे है, ओ ही ओ ना दे दिमाग दे हावी हुंदा जान दा है, ते इस करके जड़े बच्चे हैं वी सही रस्ता नहीं मिल दा, ते ओ जड़े अपनी परिशानियां देवे चुल दे रहन दे है, जि स्कूल धियां क्लासा भी ओनलाइन जड़े जड़े हैं ते सारा दिन बच्चे जड़े हैं गैजेट से विछी बीजी है, जिदे कारण डेप्रेशन मान से कविकार बाद रहे है, की में संभाली है बच्चे आनो, हाँ देखो, टाइम थे बड़ा टफ जया चल रहा है, अपने बच्चे आनों, फायदा उठाया जा सकता है, इस टाइम देविछ माबाप जड़े है, वना दा फर्ज है की अपने बच्चे आनो, क्वालेटी टाइम देन, चंगा टाइम देन, बठन उना देन, ऑनलाइन ओनलाइन क्लासिज जाल रही हैं ओन दे बारे डिसकास कर दो बच्चे आन्पब आप सकत मुक्रा शोक्राइड माब बालने तो बालें पर कम चाहिए वि schwducाना। जी डॉक्टर साहब देश, समाज, परिवार मजबूत हो दो बन्द है पर विकसाड़ा हो दो समर्द है जदो देश दा नौजवान यूवा जड़ा है उस शरीरिक तो और थे भी ते मानसिक तो और थे भी फिट रवे तंदुरस त रवे इशारा नौजवाना वाल है यूथ यूथ जड़ा हो भी बहुत ज़ादा आजकल मानसिक तनावदा शिकार यूथ जड़ा है इस स्ट्रेस तो इस डिप्रेशन तो बहर कड़ना है यूथ वाल दो आपा भी बाई ते ही साल दे जड़े अग्गो नौजवाना दी गाल कार रहा देखो ओना दे फ्यूचर प्ल यूथ जड़े जड़ा जिसना दे दोस्तमितर हों दे तुसी बांध़ भी जाए घर ताड़े आसपास ताड़े लोग है ताड़े आसपास गलत दरान दे लोग है गया है अगभी ता प्रभाव्त आदे जड़ी है शिरीर और मन तो प्रणा ते पहनदा है जिड़ा तो जेडिया गल्ला है उना तो बचके रहाँ, इस्पेशली नश्यां तो, बिलकुल जी गल्ला, क्योंकि जो तो स्ट्रेस आंदा है, सब तो पहले सी नश्य वाल तो, सहारा लेला, कि पही कितना किते मेंनों रिलाक्सेशन मिल जाएगी, बट एक्चुली यह बहुत ही गलत तो अश्यां तो बचो, अपने फिचर प्लानिंग्स नों कारा गार बनान वास्ते उदेते पूरा फोकस करो, अपनी पणाईवाल पूरा त्यान दो, अपनी एनरजी जेडिए, ओ चंगी तरह अपने फोकस अपने ूचर प्लानिंग्स दो लगाओ, जी घड़ा है तुसी वह उमर वर्ग डे चाहे बच्चे दी गल करिये औरता दी गल करिये बजुर्गा दी गल करिये नौजवान करिये किस तरह मदद कर दिया साइकोधेरपी साइको थेरपी मतलब है कि पेशेंट है जड़ा डिप्रेशन दा एंजाइटी दा उदे नाल बैठ के काउंसलिंग करना गालबात करनी उन्हों कुछ होमवर्क्स देने कि ऐसा तुसी एकाम करने है उन्हों कुछ अकुपेशनल टास्क देने उन्हों कुछ टाइम टेबल बन बैजने पर देने काहिए योज और प्रेशन निकल के और प्रेशन तक स्ट्रेस्ट चरेशन तो निकला जांदा हुँ है यह स्टिन मित फपा कह सकते हैं कि रिञ़ कारना ऑधर वांना शरंदी सानु लोग कि यि झीट पागल की ये शब्यां यूज करनगे कि यह तारणा स खाहिए नेहीं बिलकुल गलत है तार ना तेखो चछ्ट और मन साधी बाडी दा हिससा है जह उसरीर दे रोग लेए असी किसे भी तरांदे परेशानी लेए डॉक्तर नो तो ध कहान जाज सकते हैं ते मन दे रोग लेह क्यूं न जा सकते डॉक्तर नो धिक भान वास ते बिलक मान नहीं जिते हैं, मान जिते हैं जग जीन, जिसम्बर ना लिक मित एवी है कि जदो डिप्रेशन दिवाईया से शुरू करिये, हो सगदा है दवाईयां सानो सारी उर्म खानी पहन, हो सगदा है सारी उर्म लेच दवाईयां लग जान, इस तरह दी जड़ी मान सिकता है, ओ यह जवाब लेन तो पहला मैं एक आकड़े देना चाहूंगे कि WHO दे रिपोर्ट है कि दिसम्बर 2000 वी तक 7.5 प्रतीशत जड़े पारती है उमानसिक विकारदा शिकार ने पिंजा करोड़ पारती है उन्हों अनू एंजाइटी डिसॉर्डर है यह आंकने साथे सामने ते फेर वी इस तरह दी सोच किते तक ठीक है देखो बिल्कुल गलत सोच हैगी है लोग मैं देखनी है लोगानू डाबटीज है जिननों शूगर दी बिमारी है ब्लाड प्रेशर सारी उमर दवाई खाया जाने आए पाइदे चरह देखा देखा देखाए है कि ब्लाड प्रेशर कंट्रोल चरहना शूगर नी है तो बांदी नू पता है कि किन्नी दिन दवाई देखा आके बांद करनी है तो तो आठेटी डॉक्टर नू समझ आ जानदाव है बहत सारी ज एक्स्टर्न जड़े बारी कारण है जो ना था होली असर खतम हो जाना तो डवाईयां ते नाल आई होना है कि तुसी जल्दी तो जल्दी बिमारी निजात पालन देओ और अपनी लाइफ नॉर्मल तरीक के तो शुरू कार लेंदेओ अगर तुसी दवाई नहीं लेंदे और इस बिमारी नाल जुजदे जान दे और तकलीफ दे विच रहन देओ छे-छे मीने साल साल तुसी जड़िया नॉर्मल लाइफ नहीं जी सकते हो मेगा जी स्याने केंदे है कि दूर हो जान देने सारे रोग जोतना जिन्दगी विच अपना लेनेया योग योग दी पुमिका बारे हुन गल करनी है योग किना फाइदे मन्द है योगा मेडिटेशन प्राणायाम काफी हाथ तक फाइदे मन्द है साड़े मन्दे परिशानिया नू दूर करन देविच काफी हेल्प कर दा है योगा मतलब है कि साड़ा शरीर ते मन असी एक सार कर ले आवा है जरीर और मन एक को तरफ चल रहे हैं इक को सोच वाल चल रहे तो ओदे नाल की हुंदा है कि असी पिछलियां ते अगलियां टेंशना पूल जान देया और असी उस टाइम बिल्कुल शाथ और एकदम प्रसान चीत हो जानने है और हुंदा की है कि जोदो सी रोज योग कर देया तो ओदे नाल डेली जोदो साड़ा रूटीन बान जान यहां कि अशर बिल्कुल फिल्कुल एक और है कि वर्तमान दे विछ जीना की मरें है रहना की में खुश की ममें रहना कें तो हिशेयं को जादा है कि माम जुकंख मैशना कोशेछ कर ओऊ हल्का खाओ, पानी जादा पीओ, ताजा खाना काओ, ताजी सबजियां खाओ फाल खाओ फ्रूड खाओ अंकुरित दाला खाओ तुसी और पानी ती मात्रा जेडिया अपने खाने पीने दे विचे जरूर इंक्लूड करो जो डैट जड़ा है ताडी बॉडी दा हाइडरेशन लेवल जड़ा है ठीक रहा रवे और जेडिया ताडी बॉ मेरा इशारा बज़ूर गांदे वाला है पहला जिना परिवार हुंदे सी बज़ूर गांदा साथ हुंदे सी ओना दे देशा निर्देश हुंदे सी और नाल जदों सी रहंदे सी ताड़ा बहुत कोई से ख़ड़न मेलता सी बज़ूर गांदा सी बज़ूर गांदा साथ सब्सक्राइब बिए कि अज़ा बॉट इक बच्चे अपने बजूर्गां दी सेवा कर देए और तो दी बच्चें दी अंदर इक बाद अच्छी सैटेस्फेक्शन आदी और वाक़ी कुछ कार पा है अपनी लाइफ देविच और जड़ा जड़ा गया जान दा जान दा बु जर्णेरेशन अगली वाली बहुत इंजौई कर दी और अना जड़ा कॉन्टेक्ट है ना बहुत कमाल दा गॉन्टेक्ट बन जान दा है और कहने ना कि अपने बच्चे आलो पोते पोतीं जड़े हैं ज्यादा बजूर गार फटकार है प्यारी प्यार वाला रिलेस्ट एंग पर इस सारे प्रोसेस दे दोरान असी मानसिक विकार दा शिकार भी हुए हैं यह परिस्तिती है की नकर आत्मक विचार मान दे विच ज्यादा आ जान देने डार रहन दे टे पॉजिटिव किता सोचे इस विचार आपने टारगेट बनाओ स्वेरे उठो जिफ्टो पर अज मैं पूरे दिन दे विच आ है काम करके अपने कार दास ओना है जादो तुसी तेल पर्या होया या तल्या होया या मिठ्था पोजन जड़ा है तो कट तो कट करो ठीक है और दूसरी गल जेड़ी है कोई ना कोई अक्टिविटी ज़रूर अपने रूटीन दे विच शामिल करो मैं कह सकते हैं कि 40-45 मिनटे चाली तो 15 मिनटे वाक होवे या कोई एकसाइस होवे या साइक्लिंग होवे या कोई रुनिंग होवे योगा या मेडिटेशन कुछ ना कुछ एक्टिविटी ज़रूर करो बिल्कुल जड़ा ज़ादा तो ज़ादा अक्सिजन अंदर जावे और पर बिल्कुल आपने जिंदगी तो डिप्रेशन नो पजाएगे और अपने आप अपनी जिंदगी तो डिप्रेशन नो पजाएगे यही असी संदेश जड़ा अपने दर्शकाउं दे रहे हैं डॉक्र साप तुसी स्टूडियो दे विच आए और एनी कीमती जानकारी सादना सांजी की थी तो बहुत बहुत शुक्रिया प्यार दर्शकों तो बहुत बहुत शुक्रिया